ये वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि कल के दिन nifty और bank nifty में किस तरीके का मोमेंटम हो सकता है, उसके पीछे का कंप्लीट लॉजिक क्या है प्राइस एक्शन के हिसाब से प्लस ऑप्शन चेन के एनालिसिस के हिसाब से। कल के दिन मैंने जो वीडियो आपको डाउनलोड करके दिया हुआ था YOUTUBE के ऊपर, वहाँ पे मैंने क्लियर कट बोला था कि कौन सा ऑप्शन आपको बाय करना है, कौन से रेट पे करना है, और एग्जैक्टली मार्केट ने उसी तरीके का मोमेंटम दिखाया। तो आज के दिन भी मैं उसके पीछे का एक लॉजिक आपको एक्सप्लेन करके बताऊंगा कि कैसे कल के दिन हम लोग ट्रेड कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपके सामने bank nifty का 15 मिनट का स्पॉट का चार्ट ओपन किया हुआ है। अगर आप देखोगे तो सुबह मार्केट में एक सडन फॉल आ गया, उसके बाद एक वी शेप रिकवरी हम लोगों को दिखाई दिया। तो इस तरीके का जब भी मोमेंटम आता है नेक्स्ट डे में आपको एक बहुत बढ़िया ट्रेड मिलने की हाई प्रोबेबिलिटी रहती है। तो यहाँ पे नीचे की साइड में मैंने एक सपोर्ट लेवल ड्रॉ किया हुआ है, इसी लेवल से बाउंस बैक देके मार्केट ने एक बढ़िया अपसाइडेड मोमेंटम दिखाया था और सेम इसी लेवल पर मार्केट ने एक बढ़िया अपसाइडेड मोमेंटम दिखाया। तो ये जो सपोर्ट का लेवल है ये दो बार ऑलरेडी टेस्ट हो चुका है। अब तीसरी बार मार्केट जब यहाँ पे आएगा तो यहाँ पे ब्रेकआउट मिलने की बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है। तो उस केस में हम लोग क्या कर सकते हैं, 36,200 का जो पुट है वो 36,000 के 200 को पुट को हम लोग बाय कर सकते हैं। यहाँ पे हमारा कंडीशन ये रहेगा कि मार्केट जो है यहाँ पे फ्लैट ओपन हो या फिर थोड़ा डाउन ओपन हो, इस लेवल के करीब आके कुछ टाइम के लिए कंसोलिडेट होना चाहिए, मतलब रेंज बाउंड मोमेंटम में जाना चाहिए और फिर उसके बाद ब्रेकआउट देना चाहिए। वहाँ पे अगर हमें ब्रेकआउट मिलता है तो नीचे की साइड में हमारा जो टारगेट रहेगा वो ऑलमोस्ट 36,000 लेवल तक के रहेगा। 36,000 एक इंपॉर्टेंट साइकोलॉजिकल लेवल भी है, तो हमारा नीचे की साइड में जो टारगेट आता है वो 36,000 लेवल के करीब तक का आ जाएगा। तो इस तरीके से डाउन साइड के मोमेंटम को हम लोग ऑप्शन प्राइस एक्शन के हिसाब से प्ले कर सकते हैं। अभी देख लेते हैं कि ऑप्शन चेन के हिसाब से bank nifty में किस तरीके का सिनेरियो बन रहा है। अभी आपके सामने मैंने जो ऑप्शन चेन लगाया हुआ है ये bank nifty का ऑप्शन चेन लगाया हुआ है। जब भी आपको ऑप्शन चेन में कंफ्यूजन होता है, कुछ भी समझ में नहीं आता है, तो आप क्या कीजिए, स्टेज वाइज कंक्लूजन निकालने की कोशिश कीजिए। तो स्टेज नंबर वन में आपको क्या करना है, सिंपली ये देखना है कि ओपन इंटरेस्ट का जो डेटा यहाँ पे टोटल डेटा बना हुआ है वो कहाँ पे ज़्यादा है, कॉल की साइड में ज़्यादा है या पुट की साइड में ज़्यादा है। अगर कॉल की साइड में वो ओपन इंटरेस्ट का डेटा आपको ज़्यादा दिखाई देता है तो इसका मतलब ये होता है कि रेजिस्टेंस जो है वो रेजिस्टेंस स्ट्रांग हो रहा है। अगर रेजिस्टेंस स्ट्रांग हो रहा है तो उस केस में हमें क्या करना है, सेल ऑन राइज का ट्रेडिंग स्ट्रेटजी यूज करना है। बस इतना सिंपल करना है। यहाँ पे अगर मान लो कि रेजिस्टेंस स्ट्रांग नहीं होता, पुट स्ट्रांग होता, तो उस केस में हम लोग क्या करते, हम लोग बाय ऑन डिप्स वाला ट्रेडिंग स्ट्रेटजी यूज करते हैं। तो जब भी मार्केट नीचे आता तो बाउंस बैक की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होती है। अभी आज के दिन में क्या हो रहा है, आज के दिन में यहाँ पे हमें सेल ऑन राइज का ट्रेडिंग स्ट्रेटजी मार्केट बता रहा है कल के लिए, अभी का डेटा देख के। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आपको दिखाई देगा कि यहाँ पे सैंतीस सैंतीस हज़ार का जो लेवल है वहाँ पे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है ऑलमोस्ट 25 लाख शेयर का, और ये छत्तीस 3500 का जो लेवल है यहाँ पे ऑलमोस्ट 24 लाख शेयर्स का ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है। तो दोनों के ऊपर ऑलमोस्ट लगभग सेमी ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है। इसका मतलब यहाँ पे थोड़ा कन्विक्शन की कमतरता है मार्केट में कॉल राइटर्स में, तो इसका ही हमें बेनिफिट लेना है। हमें इसका बेनिफिट कब मिल सकता है? तो ये जो 36,500 का लेवल है, कल के दिन मार्केट अगर इसके नीचे ट्रेड करना चालू हो जाता है तो क्या हो जाएगा, हमें वन साइडेड बढ़िया मोमेंटम दिखाई देगा। क्यों दिखाई देगा? क्योंकि प्राइस एक्शन के हिसाब से ये जो सपोर्ट लेवल है, ये सपोर्ट लेवल ऑलरेडी मार्केट ने दो बार टेस्ट किया हुआ है। तीसरी बार जब इस लेवल को मार्केट ब्रेक करेगा, यहाँ पे हमें जो ट्रैप हुए हुए राइटर्स है उनका भी सहारा मिलेगा, प्लस प्राइस एक्शन भी हमें वही इंडिकेट कर रहा है। तो इस तरीके का जब आप कॉम्बिनेशन करना सीख जाओगे तो आप आसानी से ये प्राइस एक्शन को प्लस ऑप्शन चेन को सीख जाओगे। अगर ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो को लाइक करेंगे तो मुझे ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगा और आपके लिए एजुकेशनल वीडियो बनाने के लिए। अभी देख लेते हैं कि nifty में किस तरीके का सिनेरियो बन रहा है। nifty में अगर आप देखोगे तो कंटिन्यूअस मार्केट अपसाइडेड का मोमेंटम दिखाई दे रहा था। उसके बाद मार्केट ने एक हाई वोलाटाइल सेशन आज के दिन दिखाया हुआ है, लेकिन ये हाई वोलाटाइल सेशन हमारे लिए बहुत बढ़िया सेटअप यहाँ पे अभी बन चुका है। कल के दिन मार्केट फ्लैट या थोड़ा सा गैप अप ओपन होता है और इस ऊपर वाले लेवल को अपसाइड की तरफ ब्रेक करता है तो वहाँ पे आपको बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी मिल सकता है। इस केस में हम लोग 17,400 का जो कॉल है वो 17,400 के कॉल को हम लोग बाय कर सकते हैं। ऊपर की साइड में हमारा जो टारगेट रहेगा वो 17,500 के करीब का रहेगा। इस केस में डाउन साइड की तरफ हम लोगों के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट के लेवल नहीं मिल रहे हैं, तो हम लोग बैंक सॉरी nifty में सिर्फ और सिर्फ बाइंग के लिए ही कल के दिन सोच सकते हैं अगर ये लेवल को मार्केट ब्रेक करता है तो। तो यहाँ पे अगर पीसीआर का वैल्यू अगर हम लोग देखते हैं तो 3 बजे जब मैंने पीसीआर का वैल्यू देखा था तो 1.20 के करीब आ रहा था। मतलब मार्केट में दोनों साइड के मोमेंटम में हमें प्रोबेबिलिटी मिल सकती है। हमें प्राइस एक्शन के हिसाब से और ऑप्शन चेन का कॉम्बिनेशन करना पड़ेगा। अभी ऑप्शन चेन के ऑप्शन चेन के ऊपर मैं आपको लेकर आया हूँ nifty के। यहाँ पे ऑप्शन चेन में अगर आप देखोगे तो आपको दिखाई देगा तीन स्ट्राइक प्राइस के ऊपर हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट क्रिएट हो चुका है। ये अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो 17,400, 17,500 के ऊपर एक आपको रेजिस्टेंस मिल रहा है और उसके बाद डायरेक्टली आपको 18,000 का रेजिस्टेंस मिल रहा है। ये 18,000 के रेजिस्टेंस को हम लोग ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं देंगे क्योंकि ये रेजिस्टेंस जो है वो हेजर्स लोगों के वजह से क्रिएट हुआ रेजिस्टेंस है। यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, स्पेकुलेटर लोग कहाँ पे पोजीशन बना रहे हैं इसके ऊपर फोकस करेंगे, क्योंकि ये स्पेकुलेटर लोग जो है वो ट्रैप अगर हो जाते हैं तो उनकी वजह से बहुत बढ़िया मोमेंटम हम लोगों को मिल सकता है। अभी कल के दिन क्या हो जाएगा, मान लो कि ये ऊपर की साइड का जो लेवल मैंने आपको ड्रॉ करके दिया हुआ है, ये लेवल अगर ब्रेक हो जाता है तो यहाँ पे जो लोगों ने कॉल राइटिंग किया रहेगा वो कॉल राइटर क्या हो जाएंगे, ट्रैप हो जाएंगे। और वो जब भी ट्रैप हो जाएंगे वो पोजीशन स्क्वायर ऑफ करने के लिए मार्केट में आ जाएंगे। तो उसकी वजह से क्या हो जाएगा, मार्केट में एक सेल का सॉरी बाय का प्रेशर आ जाएगा।
उनके बाय के प्रेशर के वजह से मार्केट ऊपर उठना चालू हो जाएगा तो पुट राइटर भी यहाँ पे एक्टिव हो जाएंगे और जो साइड लाइन पर बैठे रहे थे वो भी यहाँ पे बाय का ऑर्डर पंच करेंगे। उससे मार्केट में बहुत बढ़िया अपसाइडेड मोमेंटम क्रिएट होने की पॉसिबिलिटी है। यहाँ पे अगर आपको ऑप्शन चेन का फ्री वाला कोर्स करना है तो फ्री वाले कोर्स के डिटेल्स मैंने Telegram Channel के ऊपर दिए हुए हैं और Telegram Channel का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है। अभी यहाँ पे कुछ पॉइंट आपको समझने पड़ेंगे। जब भी यहाँ पे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट के जैसा ओपन इंटरेस्ट दो अलग अलग लेवल पर क्रिएट होता है तो आपको ये समझना पड़ेगा कि ये लेवल पर कब ये ओपन इंटरेस्ट क्रिएट हुआ है। मतलब जब in between market range bound phase में रहता है तो रेंज बाउंड फेज में रहने के टाइम टाइम पे यहाँ पे अगर हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट क्रिएट होता है तो उसको किस तरीके से ट्रेड करना है ये हम लोगों को समझ में आना चाहिए। जब भी ये लेवल के ऊपर मार्केट आएगा, मतलब 17,400 के ऊपर मार्केट आएगा तो 17,500 के करीब जाके मार्केट रुकने वाला है। क्यों? क्योंकि इसमें से कुछ लोग क्या हो जाएंगे, यहाँ पे शिफ्ट हो जाएंगे। जो लोग हेजिंग करते हैं या ऑप्शन के बहुत सारे ट्रेडिंग स्ट्रेटजीज है तो वहाँ पे शिफ्टिंग होता है, एडजस्टमेंट होता है। तो यहाँ पे जो लोग ट्रैप हो जाएंगे वो इतनी आसानी से हार नहीं मानेंगे, वो लोग ऊपर की साइड में शिफ्ट हो जाएंगे और ऊपर की साइड में ये 17,500 का जो लेवल है ये और भी इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल की तरह काम करेगा। तो कल के दिन ये 17,400 का जो लेवल है इसको जब मार्केट ब्रेक करेगा तो आपको कॉशियसली फोकस करना पड़ेगा कि यहाँ में से कितने, ये यहाँ पे अगर छप्पन लाख शेयर्स है तो ट्रैप होने के बाद कितने लोग यहाँ पे शिफ्ट हो रहे हैं। तो हम लोग 17,400 और 17,500 का जो कॉल है वो कॉल के ओपन इंटरेस्ट को एकदम कॉशियसली ऑब्जर्व करेंगे। जैसे ही मार्केट इस 17,400 को ब्रेक करेगा, मान लो कि यहाँ पे अभी 55 लाख शेयर्स का ओपन इंटरेस्ट है तो इसको ब्रेक करने के बाद ये 45 लाख या 40 लाख रह जाता है और इसमें अगर पचास पंद्रह लाख या 10 लाख ऐड हो जाता है तो इसका मतलब यहाँ पे एक शिफ्टिंग हो चुका है। तो हम लोगों को समझना पड़ेगा कि ये लेवल अब रेजिस्टेंस लेवल एक्ट होगा और वहाँ से मार्केट रिवर्स होने की हाई प्रोबेबिलिटी है। और जब मार्केट इस लेवल के करीब आ जाएगा हम लोग एक बार पीसीआर वैल्यू के ऊपर भी फोकस करेंगे। तो इस तरीके से अगर आप ऑप्शन चेन का एनालिसिस करोगे तो आपका निशाना बहुत ही सटीक बैठेगा और आपको एकदम हाई प्रोबेबिलिटी वाले ज़्यादा से ज़्यादा रिस्क रिवॉर्ड रेशो वाले ट्रेड मिलेंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पे ये जो अपना फ्री वाला Telegram Channel है जहाँ पे मैं फ्री के इंट्राडे के सिग्नल देता हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हो सुबह मैंने जो सिग्नल दिया था वहाँ पे मैंने आपको बोला था कि कौन से ऑप्शन में क्या करना है और हमें ऑलमोस्ट यहाँ पे टू नाइन्टी, टू नाइन्टी से लेके थ्री सेवेंटी टू तक का मोमेंटम कैच करने को मिला। अभी इस तरीके के मूव मार्केट में कब होते हैं ये आपको समझना पड़ेगा। यहाँ पे जब ट्रैपिंग होता है तो ट्रैपिंग होने के बावजूद ही वहाँ पे आपको बढ़िया मोमेंटम दिखाई देता है। अगर आप यहाँ पे साढ़े तीन सौ, जब सत्रह हज़ार साढ़े तीन सौ मार्केट चल रहा है वो स्ट्राइक प्राइस के ऊपर देखोगे तो यहाँ पे इतना कुछ बढ़िया ओपन इंटरेस्ट हम लोगों को नहीं दिखाई दे रहा है। राउंड फिगर के ऊपर हम लोगों को ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट दिखाई देता है। तो आपको यही साइकोलॉजी को समझना पड़ेगा कि कब मार्केट कौन से लेवल पर आकर किस तरीके का ओपन इंटरेस्ट बना रहा है। उस ओपन इंटरेस्ट को अगर हम लोग क्लोजली मॉनिटर करेंगे तभी जाके हम लोगों को एक अच्छा एनालिसिस मिल जाएगा।
अभी प्राइस एक्शन के हिसाब से कुछ पॉइंट अभी आपको समझने पड़ेंगे। यहाँ पे नीचे की साइड में मैंने आपको एक भी लेवल नहीं बताया हुआ है। क्यों नहीं बताया हुआ है, इसके पीछे का थोड़ा सा साइकोलॉजी आपको समझना पड़ेगा। ऊपर की साइड में अगर मार्केट यहाँ पे ब्रेकआउट देता है तो मार्केट हिस्टोरिक हाई होने के कारण यहाँ पे बड़ा मोमेंटम होने की प्रोबेबिलिटी है। मान लो कि मार्केट ये लेवल को डाउन साइड की तरफ ब्रेक करता है तो भी मार्केट को यहाँ पे सपोर्ट का लेवल आने वाला है, यहाँ पे दूसरा सपोर्ट आने वाला है, यहाँ पे तीसरा सपोर्ट आने वाला है। तो यहाँ पे नीचे आते समय मार्केट को मल्टीपल टाइम सपोर्ट मिलने वाले हैं। तो उस केस में अगर हम लोग ट्रेड भी करेंगे तो उस केस में हमको रिस्क रिवॉर्ड रेशियो प्रॉपर नहीं मिलेगा। अगर हम लोग ऊपर की साइड में ट्रेड करते हैं तो ऊपर की साइड में हम लोगों को ज़्यादा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मिल सकता है। मतलब हम लोग ऑप्शन बायर है। ऑप्शन बायर के लिए इंपॉर्टेंट क्या है कि one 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 sided momentum ज़्यादा बढ़िया और ज़्यादा क्विक होना चाहिए, जो ऊपर की साइड में हमें मिल सकता है। अगर मार्केट कंटिन्यूअस अप ट्रेंड में बना रहेगा तो आप ऊपर की साइड के ट्रेड यहाँ पे बाइंग के ट्रेड आइडेंटिफाई कीजिए, तो उसमें आपको बहुत बढ़िया रिस्क रिवॉर्ड रेशो मिलेगा। तो इस तरीके से जब आप इस प्राइस एक्शन के लॉजिक को ऑप्शन चेन के साथ कंबाइन करना सीखोगे तो आप आसानी से एक सटीक ट्रेड आइडेंटिफाई कर पाओगे। यहाँ पे ये वी शेप वाला रिकवरी जो आया हुआ है, ये वी शेप वाले रिकवरी ने एक बात कंफर्म कर दी है कि मार्केट में एक बड़ा मोमेंटम आने की प्रोबेबिलिटी है। जब भी मार्केट एकदम स्लो मोमेंटम दिखाता है तो उसका मतलब ये होता है कि मार्केट के जो पार्टिसिपेंट है वो इतने एक्टिव नहीं है। और जब भी मार्केट ने इस तरीके का वी शेप रिकवरी आता है तो इसका मतलब ये होता है कि मार्केट का जो पार्टिसिपेंट है वो यहाँ पे एक्टिवली ट्रेड कर रहे हैं। अभी आज के दिन बहुत सारे एक्टिव पार्टिसिपेंट में यहाँ पे पोजीशन बनाया हुआ है, तो ये आने वाले दो दिन के एक्सपायरी में हमें बढ़िया मोमेंटम दिखाई दे सकता है। तो इसी तरीके के एजुकेशनल वीडियो देखने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा इस लोग ये वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो को लाइक करने के बाद अपना Telegram Channel सब्सक्राइब कीजिए और Telegram Channel सब्सक्राइब करने के बाद YOUTUBE के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए, तो जैसे ही मैं कोई नया वीडियो लगाऊंगा इमीडिएट आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो मिलता है नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। Thank you very much.